Hello friend, Lingaraj Patel kitchen king में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूँ। आज हम बनाएंगे biscute, वो भी गेहूं के आटे की। आज की आटे की biscute की जो रेसिपी है ये खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और खास्ता है। Mayre bataye huye tarike se इसको एक बार बना के ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की biscuit की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। अभी हम सबसे पहले एक बर्तन में लेंगे घी। आप जब भी biscuit बनाने के लिए घी लें, पूरा पिघला हुआ घी मत लीजिए, जो नॉर्मल टेम्परेचर में रहता है उसी टाइप का घी लीजिए। और अभी हम इसका ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा चीनी का पाउडर। और चीनी का पाउडर को डालने के बाद इसके बाद हम इसमें डालेंगे गेहूं का आटा। चलिए अब हम इसमें एक कुआं बना लेते हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा दूध, और ये हमने डाल दिया दूध। इसको हमने उबाल के ठंडा कर लिया था। अभी हम इसमें ऐड करेंगे nariyal ka burada. ये देखिए हमने इसमें डाल दिया nariyal ka burada. चलिए अब हम इसको हल्के हल्के हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। Nariyal ka burada को इसमें डालने से जब हम इसको खाएंगे ये एकदम nariyal biscuit जैसे लगेगा। मार्केट में जो nariyal biscuit मिलती है ये बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही लगेगा। इसको अच्छी तरह से मिलाने के बाद ये देखिए अभी ऐसे हो गया है। इसका डो लगाते टाइम अगर आपको ये थोड़ा सूखा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध डाल सकते हैं, लेकिन ये ठीक है। ये देखिए अब हम इसमें और थोड़ा सा nariyal ka burada ऐड करेंगे और इसको फिर एक बार अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। हमने इसमें दो टाइम nariyal ka burada डाला है, क्योंकि जब हम इसको खाएंगे तो पूरा nariyal biscuit का स्वाद लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये भी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी हम इसको दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो चलिए इसको ढक देते हैं। इसको अगर हम थोड़ी देर इस तरह से रख देते हैं तो हमारा biscute और भी अच्छी तरह से बनेगा। दस मिनट हो गया है, चलिए खोल के देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये अब अच्छी तरह से सेट हो गया है, आप देख सकते हैं। अभी हम इसको और कुछ नहीं करना है। अभी हम इसको दो हिस्सा में डिवाइड कर लेंगे और डिवाइड करने के बाद इसको हाथों से हल्का हल्का करके दबा लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह, और इसको बेल लेंगे। तो चलिए अब हम इसको बेलते हैं। आप जब भी इसको बेलेंगे इस तरह से साइड साइड से फट जाएगा। ये देखिए, लेकिन डरिए मत, हमने जो डो बनाया था ये थोड़ा ड्राई है और जब भी खास्ते के लिए हम कोई भी चीज़ बनाते हैं ऐसा ही थोड़ा सा फटता है। और ये देखिए दोस्तों, हमने biscuit का शेप देने के लिए एक छोटा सा कटोरी लिया है। अभी हम इसमें इस तरह से दबा देंगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह, और इससे ये एकदम राउंड शेप में आ जाएगा। आप चाहे तो कोई और शेप भी दे सकते हैं। चलिए मैं आपको एक ठो दिखाता हूँ। ये देखिए बिल्कुल इसी साइज में हमें सबको बना के तैयार कर लेना है।
और ये देखिए, हमने एक एक करके सबको बना के रेडी कर लिया है। अभी हम इसको करेंगे फ्राई। और फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे लिया थोड़ा सा रिफाइन तेल। और तेल को हमने गरम कर लिया है। अभी हम एक एक करके सबको इसमें डालते जाएंगे। एक बार में हमें पाँच छः ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। जब हल्का सा सेट हो जाए फिर इसको पलट देंगे और दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। और इसी तरह उलटते पुलटते दोनों साइड से इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, इसमें क्रैक आना चालू हो गया है, मतलब हमारा biscute बहुत ही अच्छी तरह से बना है। आप जब भी biscute को फ्राई करें, पहले गैस को मीडियम फ्लो पे रखें, उसके बाद इसको लो कर दें और इसको मीडियम लो में ही फ्राई करें। ये देखिए, हमारा biscute में बहुत ही अच्छा कलर आया है, आप देख सकते हैं। आप ये आटे की biscute को बना के तीन चार महीने स्टोर करके रखिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ये देखिए, अभी अच्छी तरह से फ्राई होके रेडी हो गया है। चलिए अब हम इसको थोड़ा-थोड़ा करके निकाल लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा बना है। चलिए इसको प्लेट में रखते हैं। ये देखिए, अभी हम बाकी बचा biscute को भी तेल में से निकाल के इसको भी प्लेट में रख लेंगे। और हमारा biscute रेडी हो गया है। अभी हम सेम टू सेम प्रोसीजर में हमारा दूसरा बैच भी डालेंगे और इसको भी फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए, ये भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अभी हम इसको भी निकाल के प्लेट में रख देंगे और इसी तरह थोड़ा-थोड़ा करके सबको फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, कुरकुरे और खास्ता से भरपूर नारियल का biscute बन के रेडी हो गया है। ये दिखने में जितना अच्छा लग रहा है, ये खाने में भी उतना ज़्यादा टेस्टी है। आप जब भी इसको खाएंगे एकदम नारियल का टेस्ट पाएंगे। चलिए मैं आपको एक पीस चेक करा के भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसका अंदर भी देखिए, हमारा biscute बहुत ही खास्ता बना है। दोस्तों, आज के मेरा गेहूं का आटा के biscute आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया recipe के साथ। Thanks for watching my video friends.